Hello friends, welcome to my channel इस वीडियो में आपको बताने वाले हूँ कि बच्चों को पैंसिल पकड़ना कैसे सिखाएं बच्चों को पैंसिल पकड़ना सिखाना इसलिए जरूरी है क्योंकि जब आप बच्चे को प्रिराइटिंग सिखाते हैं जैसे standing line, sleeping line, slanting line तो अगर बच्चा pencil अच्छे से gripping नहीं कर पा रहा है तो बच्चा pre-writing नहीं कर पाता है उसे problem होती है या फिर आपका बच्चा बड़ा हो गया है वो जादा देर writing नहीं कर पा रहा है उसके हाथ में दर्द होता है तो अगर बच्चे की gripping अच्छी नहीं है तो राइटिंग जादा देर नहीं कर पाता है या फिर आपका बच्चा की राइटिंग अच्छी नहीं है तो gripping सिखाना हमें बच्चों को बहुत जरूरी होता है इसके लिए 3 step है पहला step यह है कि जब आपका बच्चा छोटा है तो जैसे आप बच्चों को toys लाके देते हैं उसी तरह से आप बच्चों को color लाके दीजिए बच्चों को रोज drawing राइए रोज 15-20 minutes जितना भी आपका बच्चा drawing करना चाहता है उसे force नहीं करना है बस जब आप उसका महने उसे करने के लिए दीजिए starting में बच्चे कुछ इस तरह से ही चलाते हैं color को बच्चा जैसे चलाएए आप बच्चे को चलाने दीजिए आप उसको रोज practice कराईए दीरे दीरे एक महने में डेर मेने दो मेने में आपका बच्चा दीरे दीरे gripping सीख जाएगा second step यह है कि अगर आपका बच्चा बड़ा हो गया है तीन साल का हो गया है उसे अभी भी pencil में gripping अच्छी नहीं है तो आप कैसे सिखाए उसके लिए आप यह कर सकते हैं आप बच्चे को बताईए जैसे कुछ इस तरह से आप two finger को fold कीजिए और इसे इस तरह से बनाईए और इसमें यह pencil को इस तरह से फसाईए उसके बाद आप बच्चे को इस तरह से writing करना सिखाईए धीरे धीरे बच्चा खुद finger को adjust करके लिखना सीख जाता है और उसकी gripping अच्छी हो जाती है आपको इसकी खुद सी practice करानी पड़ेगी बच्चों को बच्चा धीरे धीरे writing सीख जाएगा थार्ड step यह है कि आप बच्चा हमारा बच्चा कभी pencil को इस तरीके से चलाते हैं कुछ बच्चे इस तरीके से चलाते हैं तो उसके लिए आप pencil पे इस तरीके से rubber band बाढ़ सकते हैं ताकि बच्चे को यह पता चले कि उसे pencil कहां से पकड़नी है तो इस तरीके से मैंने इस pencil पे रबड बाद दिये तो हम इस pencil को बच्चे को बटाएगे कि बच्चे को यहां से पकड़नी है और इस तरह से बच्चा पैंसिल चलाएगा कुछ इस तरह से बच्चा पैंसिल तो धीरे धीरे बच्चे की ग्रीपिंग अच्छी हो जाएगी और बच्चा लिखना सीख जाएगा अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए जेर करना ना भूले थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो